आपके अपने YouTube channel market Yaatra में। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी स्ट्रेटजी सिखाने वाला हूं जिसका उपयोग करके आप निफ़्टी बैंक निफ़्टी के साथ साथ स्टॉक में भी एक बढ़िया ज़बरदस्त वाला प्रॉफिट बना सकते हो, एक बड़े मूव को कैप्चर कर सकते हो। यहाँ पे दोस्तों मैं छोटे मूव की बात नहीं कर रहा हूँ, एक बड़े मूव को कैप्चर कर सकते हो आप इस स्ट्रेटजी का उपयोग करके। स्ट्रेटजी की एक्यूरेसी भाई 95% से ऊपर ऊपर रहेगी, बशर्ते आपको अच्छे से उपयोग करनी आनी चाहिए, ए, मतलब आइडेंटिफाई अच्छे से, पिक्चर क्लियर होनी चाहिए स्ट्रेटजी की, ठीक है। तो 95% से ऊपर एक्यूरेसी रहेगी, with logic, with proof, target, entry, stop loss, सब कुछ प्रॉपर बताने वाला हूँ, प्रॉपर सिखाने वाला हूँ आराम से। वीडियो को दोस्तों एंड तक देखना, बहुत मज़ा आने वाला है। वीडियो एक एक पॉइंट को नोट करना है, पेन कॉपी में थोड़ी सी प्रैक्टिस करके देखनी है और फिर देखना भाई लाइफ बन जाएगी। एक बड़ा मूव आप कैप्चर कर सकते हो निफ़्टी, बैंक निफ़्टी या फिर किसी स्टॉक के अंदर स्ट्रेटजी का उपयोग करके। बड़े बड़े इन्वेस्टर दोस्तों इस स्ट्रेटजी का उपयोग करके अच्छा खासा पैसा बनाते हैं, ठीक है। तो आप क्यों नहीं बना सकते हो, समझ रहे हो मेरी बात को, आप क्यों नहीं बना सकते हो भाई? फ्री ऑफ कॉस्ट आपको सिखा रहा हूँ, एक बार उपयोग करके तो देखना, आपको मज़ा ना आए तो बोलना भाई मेरे को। अभी एक बज के पच्चीस मिनट हो चुके हैं रात के, आपके लिए वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ भाई, तो ध्यान से देखना वीडियो को। मुझे ये मतलब नहीं है कि पाँच मिनट की वीडियो होनी चाहिए, ज़्यादा व्यू आएंगे यूट्यूब पर, नहीं भाई, वीडियो चाहे कितनी भी बड़ी हो जाए आपके भेजे में बैठनी चाहिए, आपके भेजे में स्ट्रेटजी फिट बैठनी चाहिए, तब जाके मैं मानूंगा कि हाँ भाई हमारी मेहनत जो हमने थोड़ी सी मेहनत की है वो सफल हो गई है, ठीक है। तो चलिए भाई शुरू करते हैं, वीडियो को एंड तक देखना ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। ये बैंक निफ़्टी का दोस्तों चार्ट लगाया मैंने, स्ट्रेटजी का नाम है inside candle स्ट्रेटजी। आज हम बेयरिश की बात करने वाले हैं, बेयरिश मतलब डाउन साइड के मूव को हम कैसे कैप्चर कर सकते हैं। आने वाली वीडियो में हम अपसाइड के मूव को कैसे कैप्चर कर सकते हैं स्ट्रेटजी का उपयोग करके, वो भी हम बताने वाले हैं। दोनों मैंने एक साथ मिक्स इसलिए नहीं किए क्योंकि आपको फिर ना समझ में नहीं आएगा, आप पजल हो जाओगे। पहले डाउन साइड का देख लेते हैं। अच्छा आपको एक बात बता दूं भाई, ये स्ट्रेटजी आपको हो सकता है दिन में ट्रेड करने के दो मौके दे दे, हो सकता है आपको एक मौका दे, हो सकता है आपको एक भी मौका ना दे, दो दिन में आपको एक मौका मिले ट्रेड करने का, लेकिन जब भी मिलेगा ना भाई एक बड़ा मूव मिलेगा। श्योर शॉट स्टडी बना के आपको ये स्ट्रेटजी देगी विद 95% एक्यूरेसी के साथ, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। जो स्ट्रेटजी मैं सिखा रहा हूँ inside candle वाली, भाई कुछ लोगों को पता भी होगी, लेकिन एंट्री एग्जिट का बहुत सारे लोगों को रियलिटी में नहीं पता है, आइडेंटिफाई नहीं कर पाते हैं कि ये स्ट्रेटजी inside candle बनी है या नहीं बनी है, इसको उपयोग कैसे करें। तो पहले मैं आपको थोड़ी सी ना ड्राइंग करके बता देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए, फिर हम लाइव चार्ट में समझेंगे, ठीक है। तो चलिए भाई शुरू करते हैं। ये एक CANDLE मान लीजिए रेड कलर की CANDLE बन गई। मैं विद लॉजिक सिखाने वाला हूँ भाई, ये नहीं कि कुछ भी यहाँ पे बोल के चला गया, विद लॉजिक सिखाऊंगा, ठीक है। मान लीजिए रेड CANDLE की, रेड CANDLE एक ये बन गई, ये बन गई रेड, एक मिनट भाई कहाँ गई, अरे भाई, ठीक है, ये एक रेड CANDLE बन गई भाई, ठीक है। दूसरी CANDLE कैसी होनी चाहिए? दूसरी CANDLE भाई ऐसी होनी चाहिए, ऐसी भी हो सकती है, मतलब एक बेस CANDLE होनी चाहिए जहाँ पे बायर और सेलर की फाइट हुई हो। मैं बिल्कुल क्लियर कट ड्राइंग करके आपको बताऊंगा भाई, ताकि आपको ना अच्छे से समझ में आ जाए भाई, भेजे में बैठनी चाहिए। वैसे तो बहुत सारी स्ट्रेटजी हैं शेयर मार्केट में, लेकिन काम की क्या है जब तक आपके दिमाग में नहीं बैठी। ये हो गई भाई INSIDE CANDLE. ऐसा जब भी आपको चार्ट में दिख जाए, ऐसा जब भी आपको चार्ट में दिख जाए तो भाई समझ लीजिए एक बड़ा मुंह आने वाला है। लेकिन वो कंफर्म कब होगा, आपको एंट्री कहाँ पे लेनी है वो मैं बता देता हूँ आपको एंट्री कहाँ पे लेनी है। एक CANDLE और बनने देनी है भाई यहाँ पर, यहाँ पर एक CANDLE और बनने दीजिए और उस CANDLE की क्लोजिंग इससे नीचे होनी चाहिए भाई, ठीक है, इस एरिया से नीचे होनी चाहिए। स्टॉप लॉस आपका यहाँ पे रहेगा, एंट्री आपकी यहाँ पे रहेगी, टारगेट भाई आपका वन इंस टू टू रहने वाला है। जितनी बड़ी CANDLE ये है उतना ही आपका टारगेट रहने वाला है, ठीक है भाई। ये स्ट्रेटजी ना और भी ज़बरदस्त काम तब करेगी जब भी आपने यहाँ तो टारगेट ले लिया, बड़ा प्रोफिट बना लिया, जब भी मार्केट घूम के कभी भी, चाहे दो दिन बाद, चार दिन बाद या फिर उसी दिन इस CANDLE के एरिया में पहुंचेगी, इस CANDLE के एरिया में फिर से आपको यहाँ पे एक एंट्री मिलेगी डाउन साइड, फिर से मार्केट डाउन साइड आएगी, ठीक है। अभी मैं आपको ना लाइव समझा देता हूँ, चार्ट में हम देख लेते हैं, बैंक निफ़्टी का चार्ट है। अच्छा मैं आपको बता दूं, टाइम फ्रेम फिलहाल तो मैंने पंद्रह मिनट का लगाया हुआ है, ये पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम है। जितना बड़ा टाइम फ्रेम होगा, चाहे वह एक दिन का टाइम फ्रेम हो, एक घंटे का हो, पचहत्तर मिनट का हो, एक सौ पच्चीस मिनट का हो, जितना बड़ा टाइम फ्रेम होगा एक्यूरेसी उतनी ही ज़्यादा आपकी रहने वाली है, ठीक है। तो देखिए भाई हम लाइव चार्ट में समझ लेते हैं। सबसे पहली बात भाई, मैंने जैसे आपको पहले ही बोला था, बहुत मतलब दिन में क्या पता दो ही ट्रेड दे, दिन में क्या पता एक ही ट्रेड दे, एक भी ना दे, लेकिन जब भी देगी अच्छा श्योर शॉट देगी। INSIDE CANDLE भाई इसको बोलते हैं। ये CANDLE देखिए एक बड़ी रेड CANDLE है, इसका कलर मैटर नहीं करता है, जो बेस CANDLE होगी उसका कोई कलर मैटर नहीं करता है, लेकिन बनी है INSIDE CANDLE है। लेकिन हमारी इस CANDLE में मैंने बताया एंट्री कहाँ पे होगी, एंट्री भाई इसके नीचे होगी। जब मार्केट इसके नीचे चली जाएगी, क्लोजिंग देना शुरू कर देगी, फिर हमारी एंट्री होगी और फिर हमारा इस CANDLE के जितना ही हमारा टारगेट होने वाला है, जितने पॉइंट की ये CANDLE है इतनी लंबाई वाली, कम से कम इसका पचहत्तर तो हमारा टारगेट नीचे की साइड रहने वाला है। आज हम बियरिश की बात कर रहे हैं, डाउन साइड आप कैसे मूव कैप्चर कर सकते हो। तो अगर आप ध्यान से देखोगे भाई, ये एक INSIDE CANDLE बनी, ठीक है। INSIDE CANDle बनने के बाद आपने एक मार्किंग लगा दी भाई, ये जोन बना दिया, ठीक है, ये जोन बना दिया आपने INSIDE CANDle बनने के बाद। मार्केट ने थोड़ा सा अपसाइड मूव दिया, नीचे आई, इसके नीचे मार्केट ने क्लोजिंग नहीं दी, ऊपर भाग गई, फिर से ऊपर गई, क्लोजिंग नहीं दी, ऊपर भागी, मान लीजिए रिटेस्ट किया, लेकिन इस CANDLE ने बड़ी जोर से इसको तोड़ दिया भाई, ठीक है, बड़ी जोर से तोड़ा। तो आप यहाँ पे एंट्री ले सकते हो। तो भाई आप यहाँ पे भी एंट्री ले सकते हो, जब इसके नीचे मार्केट ने आना शुरू किया, यहाँ पे भी एंट्री ले सकते हो, लॉस नहीं होगा, ठीक है। लॉस होने के भाई चांस बहुत ज़्यादा कम है। मार्केट अगर मतलब मार्केट ने एक छोटा सा एक्स्ट्रा मूव दे दिया ना, मतलब ये तो इस दिन तो मार्केट अल्ट्रा साइडवेज टाइप थी, हर रोज़ तो ऐसे नहीं रहती है। तो जब भी मार्केट ने मूव दिया ना भाई, अब भी देख लो कितना पॉइंट का मूव मिला है आपको, मैं नाप के दिखा देता हूं अगर कोई लास्ट तक बना रहा होगा तो। ये देखो भाई, यहाँ तक 250 पॉइंट का मूव दिया भाई मार्केट ने। अगर इन द मनी की स्टडी आप लेते हो, इन द मनी की स्ट्राइक प्राइस लेते हो, तो कम से कम 200 पॉइंट आपको मिलने वाले हैं बैंक निफ़्टी के अंदर, ठीक है। पेशेंस आपके अंदर होना चाहिए। और अब इस ये एक दिन का मतलब चार्ट है भाई 15 मिनट के हिसाब से, इसमें अगर आपको छोटे मूव कैप्चर करने हैं तो भाई एक मूव तो दे दिया ये, ठीक है, इसको छोड़ दीजिए। एक ये भी INSIDE CANDLE है, INSIDE CANDLE है कि नहीं है, इसको देख लीजिए, एक मूव दे दिया, यहाँ पे आपकी एंट्री बनती है, एक अच्छा मूव दिया आपको, ठीक है। चलो मान लिया आपने ये भी मिस कर दिया, ये भी मिस कर दिया, आप ये देख लीजिए भाई, ठीक है, ये भी INSIDE CANDLE है, INSIDE CANDLE है तो इसका आपने यहाँ पे मार्किंग करनी है। मार्किंग करने के बाद जैसे ही मार्केट घूम के इससे नीचे जाती है तो 200-250 पॉइंट आपको आसानी से मिलने वाले हैं, ठीक है। अब ये रिकवरी कैसे करती है मार्केट भाई, उसके लिए आपको ना थोड़ी सी हिस्ट्री देखनी पड़ेगी। नीचे कोई सपोर्ट रहे हो, रहा होगा, ये देखिए ये वाला सपोर्ट का एरिया था, ये सपोर्ट का एरिया था, इस वजह से मार्केट ने यहाँ पे आके थोड़ी सी रिकवरी दे दी, क्योंकि यहाँ पे मार्केट ने ज़्यादा टाइम स्पेंड किया, तो ये एक मतलब स्ट्रॉन्ग जोन है, ठीक है। तो ऐसे जोन भी आपको देख सकते हो, लेकिन भाई ये सब प्रैक्टिस करोगे ना तब आएगा। हम और कोई अच्छा सा एग्जाम्पल देख लेते हैं भाई। बियरिश साइड देखेंगे, बुलिश साइड तो भाई बुलिश साइड भी ज़बरदस्त काम करती है, बस आपको आइडेंटिफाई करना आना चाहिए, स्ट्रेटजी काम करती है भाई, ठीक है। ये देखिए, ये देखिए भाई, ये एक प्रॉपर पिक्चर क्लियर वाली inside candle है, पिक्चर क्लियर जिसको बोलते हैं। अगर आपको कहीं पे दिख जाए ना, इसको बोलते हैं एक ड्रॉप कैंडल, इसको बोलते हैं बेस, इसको भी बोलते हैं ड्रॉप। तो भाई ये एक मतलब सेलिंग एरिया हो जाता है, ठीक है। अब ये एक inside candle बनी, इसके नीचे की आप मार्किंग कर लिए। जब भी मार्केट इसके नीचे जाती है तो आपको एक अच्छा मूव दिया। और मैंने आपको क्या सिखाया था कि मार्क मतलब स्टार्टिंग में ड्राइंग करके क्या बताया था कि मार्केट इससे अच्छे नीचे जाएगी वो तो मूव देगी ही देगी। उसके बाद आपको क्या करना है, इस कैंडल के ऊपर वाले हिस्से पर आपने क्या कर लेना, मार्किंग कर लेनी है। इस कैंडल के ऊपर वाले हिस्से पर मार्किंग करने का क्या फ़ायदा, मार्केट जब भी नीचे जाके वापस रिकवरी करके ऊपर आएगी तो वापस से आपको यहाँ पे एक और एंट्री मिलने वाली है, क्योंकि एक सेलिंग जोन बन जाता है भाई स्ट्रोंग वाला। मार्केट ने जैसे देखिए कितनी रिकवरी, इस कैंडल को आपने मार्क कर लिया, ठीक है। मार्केट ने क्या किया, आपने यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर लिया, इस कैंडल के जितना आपने प्रॉफिट बुक कर लिया, यहीं पे हो गया था आपका तो। लेकिन जैसे ही मार्केट ने ऊपर गई, कितना ज़बरदस्त तरीके से उसी टाइम एक झटके में नीचे फेंक दिया। फिर मार्केट थोड़ी देर साइडवेज हो गए, फिर ऊपर गई, फिर यहाँ पे इसको ऊपर नहीं जाने दिया, नीचे ही फेंक दिया और लास्ट वाले दिन गैप डाउन ओपनिंग। ये ताकत है भाई स्ट्रेटजी की, मतलब एक बार काम नहीं आएगी ये कैंडल, आपको एक बार काम नहीं आएगी ये कैंडल, आपको दो बार काम आएगी। एक बार तो तभी जब आपने एंट्री की, दूसरी बार तब जब मार्केट घूम के वापस इस कैंडल के संपर्क में जाएगी, आपको तुरंत एक डाउन साइड एंट्री मिलने वाली है। ये सेलिंग जोन हो जाता है भाई, ठीक है। निफ़्टी बैंक निफ़्टी कहीं पे भी आप इसका उपयोग कर सकते हो। ये मैं निफ़्टी का चार्ट मैंने ओपन कर लिया है भाई। अब निफ़्टी में देखिए ये दो कैंडल भी बन सकती हैं, ये दो कैंडल भी बन सकती हैं। ये देखिए भाई, ये आपकी एक inside candle, दो कैंडल इनसाइड बनी। उसके बाद मार्केट ने जब इसके नीचे आना शुरू किया, यहाँ पे आपकी एंट्री बनती है। स्टॉप लॉस आपको कहाँ लगाना भाई, इस कैंडल के 75% हिस्से पर आप स्टॉप लॉस लगा दीजिए। बहुत छोटा स्टॉप लॉस रहने वाला है, हो सके तो आप इसके ऊपर भी स्टॉप लॉस लगा सकते हो इन दोनों कैंडल की पूंछ के ऊपर, ठीक है। यहाँ पे भी नहीं तो 75% पे स्टॉप लॉस सेफ रहता है, जल्दी से हिट नहीं होता है। तो ये नीचे आना शुरू हुई, मार्केट ने आपने एंट्री बना ली। एंट्री बनाने के बाद आपको एक अच्छा मूव मिला भाई डाउन साइड, ठीक है। डाउन साइड अच्छा मूव मिला। फिर मार्केट ने क्या किया, थोड़ा सा टाइम स्पेंड किया और ऊपर की साइड जाना शुरू किया। अब भाई अगर आप एक चीज़ देखोगे, मैंने आपको क्या बताया, दो बार काम करेगी स्ट्रेटजी। आपने इस कैंडल के ऊपर वाले हिस्से को मार्क कर लेना बस, ठीक है। मार्क किया मार्केट में एक बार तो आपने प्रॉफिट बुक किया, फिर मार्केट का वेट करना आपको। कभी भी मार्केट अगर इस जो कैंडल के दोबारा वापस उठ के जाती है, बूम, सीधा नीचे, ठीक है। कितने भी एग्जाम्पल देख लो भाई, अरे मैं तो बोलता हूँ भाई ये भी inside candle है, कितनी ज़बरदस्त पिक्चर क्लियर होनी चाहिए, inside candle है, ठीक है। अब ये काम क्यों करती है भाई, ये स्ट्रेटजी काम क्यों करती है, लॉजिक तो आपको पता होना चाहिए ना। देखिए भाई इस कैंडल को कौन बनाता है, आप दिमाग में सोचना, ये जो बड़ी बड़ी रेड कैंडल बनती हैं इनको बनाता कौन है?
इन CANDLE को बनाता कौन है भाई? सेलर बनाते हैं। और छोटे मोटे सेलर नहीं बनाते हैं भाई, ज़बरदस्त वाले सेलर स्ट्रेटजी मतलब इस CANDLE को बनाते हैं जिनमें बहुत ज़्यादा जिनके पास पैसा होता है। तो आपको मैं एक चीज़ बता दूं भाई, जब ये CANDLE बनती है ना तो बहुत सारे लोग ट्रैप हो जाते हैं कि भाई मार्केट अब यहाँ से बाउंस बैक करेगी, ठीक है, मार्केट यहाँ से बाउंस बैक करेगी, बहुत सारे लोग ट्रैप हो जाते हैं। तो जैसे ही मार्केट में ग्रीन CANDLE या फिर एक बेस CANDLE बनती है तो लोग एंट्री करना शुरू कर देते हैं, बायर एंट्री करना शुरू कर देते हैं, उनका स्टॉप लॉस दिन के लो के नीचे रहता है, मतलब इस CANDLE के लो के नीचे रहता है। लेकिन जब भी मार्केट इसको मार्केट यहाँ से रिवर्स होती है और नीचे आना शुरू होती है तो जो इस CANDLE में बायर बने थे उनका स्टॉप लॉस यहाँ पे हिट हिट होते ही वो क्या बन जाएंगे, बायर की जगह वो सेलर बन जाएंगे और दुगनी स्पीड से मार्केट फिर डाउन साइड आती है, ठीक है, दुगनी स्पीड से डाउन साइड आती है। ये लॉजिक है भाई काम इस स्ट्रेटजी का काम करने का। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, जो ये ग्री जो रेड CANDLE होती है ना भाई बड़ी बड़ी, इनमें बहुत सारे ऐसे पेंडिंग ऑर्डर लगे होते हैं, तो जल्दी से इसको क्रॉस नहीं कर पाती है मार्केट। तभी तो बहुत आपने कभी देखा होगा कि जब एक बड़ी रेड CANDLE बन जाती है शुरुआत में ही पंद्रह मिनट की, तो फिर मार्केट सारा दिन उसके बीच में ही साइडवेज होके क्लोज हो जाती है। क्यों? क्योंकि भाई इसके अंदर बहुत सारे पेंडिंग ऑर्डर सेलिंग जोन होता है इस CANDLE में, जो कि उनको मार्केट नहीं तोड़ पाती है जल्दी से, और अगर तोड़ देती है तो भाई समझ लीजिए बहुत बड़ा बाइंग एरिया यानी कि बायर एक्टिव हो गए हैं मार्केट में, अगर इस ऐसी बड़ी CANDLE को तोड़ देते हैं तो। इसको आप किसी भी टाइम फ्रेम में उपयोग कर सकते हो, स्टॉक में भी उपयोग कर सकते हो। बहुत सारे लोग बोलेंगे कि सर यहाँ पे तो इसने काम नहीं किया, आप हमेशा प्रोफिट ही बताते हो, नेगेटिव भी बता दो स्ट्रेटजी का। तो भाई चलिए बता देता हूँ। देखिए ये रेड CANDLE है, ये एक inside candle है, लेकिन हमारी एंट्री कब बनेगी बताओ बताओ बताओ, हमारी एंट्री कब बनेगी, हमारी एंट्री कब बनेगी, पिक्चर क्लियर कब होगी? जब मार्केट यहाँ पर एक CANDLE और बनाना शुरू कर देगी और इसके नीचे जाना शुरू कर देगी, तब हमारी ये पिक्चर क्लियर वाली INSIDE CANDLE होगी, ठीक है। ऐसी CANDLE पे को आपको मतलब ये CANDLE बन गई, इसका मतलब ये नहीं कि मार्केट अब नीचे ही जाएगी। असल में ये INSIDE CANDLE STRATEGY कब दिखेगी आपको क्लियर, जब मार्केट इस CANDLE को क्लोज करने के बाद नेक्स्ट CANDLE इसके नीचे बनाना शुरू कर देती है और इसके नीचे मार्केट मूव कर जाती है। यहाँ पर आपकी एंट्री होगी, स्टॉप लॉस पचहत्तर परसेंट इस CANDLE का और टारगेट जितनी बड़ी ये CANDLE है इतना ही बड़ा आपका टारगेट रहने वाला। सिंपल है, ठीक है। ये तो बेयरिश वाली थी, बुलिश वाली के लिए मैं एक स्पेशली वीडियो लेकर आऊँगा।
भाई मैं TELEGRAM का चैनल है ना, उस पर अपडेट देता रहता हूँ, वहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट में निफ़्टी बैंक निफ़्टी के स्टॉक के ऑप्शन के लेवल्स डालता रहता हूँ स्टडी पर्पज़ के लिए, प्रैक्टिस करने के लिए। तो आप मुझे TELEGRAM पे फॉलो ज़रूर करें, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर आप डायरेक्ट TELEGRAM पे सर्च कर सकते हो Market Yaatra Official के नाम से। चालीस हज़ार से ऊपर सब्सक्राइबर हैं भाई हमारे, वहाँ पे भी लोग बड़े अच्छे से फॉलो करते हैं, बहुत अच्छा, कई लोग प्रॉफिट भी बना लेते हैं। मैं मना करता हूँ कि रियल ट्रेड मत करो, प्रैक्टिस करो पहले, लेकिन कोई नहीं मानता है भाई। तो आप हमें ना वहाँ पे फॉलो ज़रूर करें भाई, आपको बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल चीज़ें वहाँ पे मिलने वाली हैं, ठीक है। कुछ भी आपका डाउट है, कुछ किसी भी टॉपिक के बारे में आपको वीडियो बनानी तो इस वीडियो के नीचे कमेंट कर देना, कैसी आपको ये स्ट्रेटेजी लगी कमेंट कर देना, ठीक है। बढ़िया है, पसंद आई तो कमेंट करके ज़रूर बताना, वीडियो को लाइक ज़रूर करना भाई, इससे मेरा हौसला बढ़ता है, ठीक है। इस दिन का भी देख सकते हो निफ़्टी में, मैं स्टॉक का भी बताऊंगा, ये निफ़्टी का है भाई एक दिन का। यहाँ पे देखिए INSIDE CANDLE बनी, इसके नीचे गई मार्केट, ऊपर भले ही गई लेकिन इसका पचहत्तर परसेंट का स्टॉप लॉस तो हिट नहीं है। उसके बाद फाइनली मार्केट डाउन। पेशेंस रखना है, स्टॉप लॉस को दस बीस पॉइंट ऊपर नीचे कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आप ध्यान से देखोगे, अगर आप कैप्चर करोगे भाई स्ट्रेटजी को, तो आपको पता लगेगा, आपको पता लगेगा कि एक INSIDE CANDLE, दो INSIDE CANDLE, ठीक है, दो बार आपको एक दिन में दो बार मौके दिए गए। ये भी एक INSIDE CANDLE है भाई, ये भी एक INSIDE CANDLE, लेकिन ये एक्टिव कब हुई? जब यहाँ पे मार्केट आई, ठीक है, जब यहाँ पे मार्केट आई, जब ये यहाँ पे आने के बाद तब जाके आपकी एंट्री एक्टिव होती है। दो बार मौके आपको दिए मार्केट ने लास्ट वाले ट्रेडिंग सेशन में भी। तो आपको ऐसे एंट्री नहीं लेना है, ऐसी ये जैसे ये है, ये भी INSIDE CANDLE टाइप है, लेकिन एंट्री नहीं लेना जब तक एक क्लियर पिक्चर क्लियर ना हो जाए, इसके नीचे क्लोजिंग देना ना शुरू कर दे। भाई बहुत ज़बरदस्त स्ट्रेटजी है, बहुत लोग इसको छुपा के रखते हैं, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ। स्टॉक में देख लेते हैं भाई, स्टॉक में देख लेते हैं कहाँ गया, कोई भी स्टॉक उठा लेते हैं। रिलायंस का देख लिया, रिलायंस का देख लो भाई, ये रिलायंस में देख लो, जितना बड़ा टाइम फ्रेम रखोगे भाई उतना बढ़िया है आपके लिए, एक्यूरेसी आपकी उतनी ही ज़बरदस्त होने वाली है, ठीक है। जैसे हम रिलायंस में एक सौ पैंतीस पच्चीस मिनट का तो आपको नहीं मिलेगा, आप दो घंटे का टाइम फ्रेम रख सकते हो। ये अभी भी अगर आप देखा जाए ना रिलायंस में ना, मैं इतने दिन से नेगेटिव क्यों हूँ, मैंने पोस्ट भी डाली, क्योंकि भाई इसमें INSIDE CANDLE बनती जा रही हैं, ठीक है, INSIDE CANDLE बनती जा रही हैं। ये देखिए, मतलब यहाँ ये देखिए एक INSIDE CANDLE, लेकिन उसने बहुत बड़ा हाई लगाया, लेकिन नीचे गई भाई ये दो घंटे की CANDLE है, ये ध्यान दीजिए। अब भी मार्केट ने INSIDE CANDLE बनाई है रिलायंस ने, अगर इसके नीचे का एरिया लो, ये लो क्रॉस होता है, बिल्कुल एंट्री बनती है भाई, सीधा टारगेट आपका छब्बीस सौ चालीस रुपये का है रिलायंस का। केवल स्टडी पर्पज़ के लिए बता रहा हूँ भाई, ठीक है। पंद्रह मिनट में देख लेते हैं भाई स्ट्रेटजी, आपको क्या पता दो दिन में एक बार ट्रेड करने का मौका दे, लेकिन जब भी inside candle बनेगी, अब inside candle तो भाई ये भी बनी है, लेकिन ये तब ओके है जब इसके नीचे आना शुरू कर दे, ठीक है, ठीक है ना। तो जब भी बनेगी भाई आपको एक श्योर शॉट एंट्री दे के जाएगी, ठीक है। कुछ भी समझ में ना आया हो कमेंट करके ज़रूर बताना भाई, वो क्लियर हो जाएगा आपका। अरे कौन सा चार्ट खोला है भाई हमने, आ, ये देख लीजिए भाई, ये भी एक inside candle है, दो घंटे का चार्ट है। जितने टाइम फ्रेम में करोगे उतनी एक्यूरेसी ज़बरदस्त होने वाली है। ये देख रहे हो आप, inside candle है। जैसे ही मार्केट ने इसके लोगो क्रॉस किया आपकी एंट्री यहाँ पे बनती है, और यहाँ पे भी एक अलग से inside candle बनी है, ठीक है, यहाँ पे भी एक inside candle बनी है, ठीक है ना। तो बहुत सारे मौके देगी भाई आपको। ये inside candle क्यों नहीं है, क्योंकि इसके नीचे अगली कैंडल ने इसके नीचे आना शुरू नहीं किया है, ठीक है। ये inside candle क्यों नहीं, क्योंकि अगले दिन सीधी गैप अप ओपनिंग हुई है। अब रिलायंस में आप पंद्रह मिनट का चार्ट अगर लगा के देखोगे और ढूंढोगे तो भाई बहुत सारी आपको inside candle मिल जाएंगी, ठीक है, बहुत सारी मिल जाएंगी। ढूंढने वाला होना चाहिए भाई। जब भी डाउन साइड आई थी अगर आप देखोगे तो ये एक नेगेटिव टाइम एरिया है, ये पूरा इनसाइड जोन है, ये एक बड़ी कैंडल हो जाएगी अगर बड़ा टाइम फ्रेम रखोगे तो एक पूरा जोन है, ठीक है भाई। ढूंढ लेते पंद्रह मिनट में स्टॉक के अंदर भाई, इसमें पंद्रह मिनट का उपयोग ना करें, स्टॉक के अंदर कम से कम दो घंटे का इस टाइम फ्रेम का उपयोग करें inside candle ढूंढने के लिए, ठीक है। जैसे मैंने, मैं तो एक सौ पच्चीस का करता हूँ भाई पर्सनली, एक सौ पच्चीस में मतलब एक्यूरेसी ज़बरदस्त होती है भाई, लेकिन मेरा पेड वर्जन है ये, जो इसका पेड वर्जन है ट्रेडिंग व्यू का, इस वजह से फिर आपको समझ में नहीं आएगा कि एक सौ पच्चीस मिनट कहाँ से आ गए सर, हमको तो पता ही नहीं लगा, ठीक है ना। ये भी एक inside candle है भाई, ठीक है। अगर आप बड़ा टाइम फ्रेम रखोगे तो यहाँ पे एक बड़ी कैंडल बन जाएंगी, लेकिन अगले दिन क्लोजिंग थोड़ी सी गैप डाउन हुई थी। ये दो देखिए, ये भी inside candle है, तो आपको ये भी inside candle है, ये भी inside candle है, दिख रही है आपको ये छोटी सी हरी कैंडल है, ये भी inside candle है, ये दो भी inside candle है। यहाँ पे जाके मार्केट ने वापस रिवर्स दिया था, ठीक है। तो भाई स्ट्रेटजी का उपयोग अच्छे से करना, मेन बात ये है, ये नहीं है कि आप कुछ भी, आपने कुछ भी बना के और अरे भाई ये तो काम नहीं किया। काम करती है, सौ परसेंट करती है, एक सौ एक परसेंट करती है भाई, मैं तो बोलता हूँ, लेकिन पिक्चर क्लियर होनी चाहिए। वैसे तो शेयर मार्केट में सौ परसेंट, एक सौ एक परसेंट कहना देखिए गलत बात है, लेकिन अगर आप अपना माइंडसेट रखते हो, पेशेंस रखते हो, तो अगर आप सौ बार उपयोग करते हो, तीन चार बार गलत भी हो गए तो भाई उसको सौ ही मानो, क्योंकि आप नब्बे पचानवे बार सही होने वाले हो, ठीक है। तो मेरा कहने का मतलब यही है भाई, प्रॉफिट होना चाहिए। आपने सौ बार एंट्री मारी, तीन चार बार ऐसा लगा है, कोई बड़ी बात नहीं, आपने छियानवे पिचानवे बार प्रॉफिट लिया है तो उसको सौ ही मान के चलिए आप, ठीक है ना, क्योंकि कोई छोटी बात नहीं होती भाई 95% की एक्यूरेसी। शेयर मार्केट में 100% तो भाई क्या ही बोल सकते हैं, नहीं बोल सकते, लेकिन ऐसा नहीं है कि होता नहीं है। आपको प्रॉपर एंट्री एग्जिट करना चाहिए। अगर आपको प्रॉपर एंट्री एग्जिट करना, प्रॉफिट बुकिंग करना आता है तो आपके क्या पता दो महीने तक स्टॉप लॉस हिट हिट ना हो, तो उसको तो हम सौ परसेंट ही एक्यूरेसी बोलेंगे दो महीने के लिए तो। तो भाई आज का वीडियो यहीं तक था, रात के एक बज के छियालीस मिनट हो गए हैं। तो कल ये वीडियो यूट्यूब पर आ जाएगी और वीडियो को शेयर करना, लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। ऐसी ही informative video strategy free of cost मैं आपको सिखाने वाला हूँ। जलने वाले जलते रहें भाई, इसके नीचे कुछ लोग जलते बुझते कमेंट भी करते हैं, इक्का दुक्का, बाकी सभी के अच्छे कमेंट आते हैं। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों, मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।